नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का ITI Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे transformer oil. Transformer oil क्या काम करता है इसके बारे में जानेंगे और साथ ही साथ में इसका क्या नाम होता है इसके बारे में भी जानेंगे। तो आइए हम लेके चलते हैं आपको transformer oil की तरफ, यानी कि क्या क्या यह काम करता है। और साथियों, ये है अड्डा का ऐप, अगर आप डाउनलोड करते हैं तो आपको क्या क्या मिलेगा आप देख सकते हैं। आइए हम बात करते हैं बेटा, जो हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक है transformer oil का, का काम क्या होता है। तो आप देखते हैं कि transformer हमारा ऐसे दिखता है और हमारा oil जो है इसके अंदर भरा होता है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा भरा होता है। यानी एक तरह से कह सकते हैं बेटा कि आपकी यह प्राइमरी, प्राइमरी वाइंडिंग और ये आपकी क्या हो जाती है सेकेंडरी वाइंडिंग। यहाँ से यहाँ तक क्या होता है बेटा आपका आ, इसके अंदर वाइंडिंग होती है और इस वाइंडिंग के अंदर ही हमारा oil भरा होता है। क्या भरा होता है बेटा? oil भरा होता है, यानी कि पूरे टैंक में हमारा oil भरा होता है। तो आप जानते हैं जब transformer काम करता है तो वह क्या होता है, हीट होता है। यानी क्या होता है बेटा, इसकी कोर अगर जो होती है वह हीट होती है, इसकी वाइंडिंग हीट होती है। तो भाई हमारा transformer का तेल क्या काम करता है कि उस हीटिंग को, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जब करंट फ्लो होता है, यानी इधर से इधर तक जब करंट फ्लो होता है तो उस हीटिंग, यानी जब वो हीट होता है तो transformer oil जो हमारा बेटा होता है उसको क्या करता है, उसको ठंडा करने का काम करता है। यानी एक तरह से आप कह सकते हो कि उसको रोकने का कार्य करता है कि भाई आप आ, रोकने का मतलब ये नहीं है कि आप उसको एकदम ब्रेक कर देगा, ऐसा नहीं है। कहने का मतलब ये हुआ बेटा कि वो transformer का जो oil है उसको क्या करेगा, उस हीटिंग को, उस हीटिंग को रोकने का काम करेगा कि भाई ठंडा हो जाओ, कूल हो जाओ, ठीक है। तो ये आपका हो जाता है बेटा आपका पहला काम। यानी कि आप एक तरह से कह सकते हो कि transformer oil का दो काम होता है, ठीक है। एक काम हो गया आपका क्या करता है कि transformer oil जब हीटिंग होता है तो उसको क्या करता है, कंट्रोल करता है। दूसरा काम होता है insulating प्रोवाइड करवाना। insulating प्रोवाइड का मतलब बेटा हो गया कि एक तरह से आप कह सकते हो कि जब ये जब 33 केवी, जैसे मान लीजिए आपने 33 केवी का आपने क्या कर दिया, करंट फ्लो करवा दिया, ठीक है, यानी कि आपने इसमें वोल्टेज सप्लाई करा दिया, कितने का, 33 केवी का। तो जब 33 केवी का जब वोल्टेज हम सप्लाई करते हैं तो कभी-कभी आपने सुना भी होगा कि करंट क्या कर देता है कि हम आ, जो करंट होता है वो अपनी तरफ खींचने का प्रयास करता है, खींचने का प्रयास करता है। लेकिन बीच में क्या करते हैं हम, हम transformer oil जब ये फ्लो होता है इसके अंदर तो क्या करता है कि यह खींच खींचता नहीं है, यानी कि एक तरह से आप कह सकते हो बेटा कि यह insulating प्रोवाइड करवा देता है। क्या करवा देता है, इलेक्ट्रिकल insulating प्रोवाइड करवा देता है। तो महत्वपूर्ण टॉपिक ये हुआ कि आपको ये जानना है कि transformer oil जो होता है वह ताप यानी हीटिंग, यानी कि जो टेम्परेचर बढ़ता है उसको क्या करता है, ठंडा करने का कार्य करता है। यानी जो वाइंडिंग में जो आपका यहाँ से वहाँ जो कोर से करंट फ्लो होता है तो उसको ठंडा करने से रोकता है। दूसरा चीज होता है insulating प्रोवाइड करवाता है, इलेक्ट्रिकल insulating प्रोवाइड करता है। दो काम, ठीक है। अब आइए आगे हम बढ़ते हैं।
ये रहा आपका transformer oil, आपने देखा भी होगा, नहीं देखा होगा तो वर्कशॉप में देखे होंगे, है ना, आपने ट्रेनिंग अगर किया होगा, अप्रेंटिस वगैरह किया तो देखा जरूर होगा। ये हो गया transformer. अच्छा, इसके बाद बेटा हम क्या करते हैं कि इस transformer oil को हम टेस्ट करते हैं, और जिसका नाम होता है ब्रेकडाउन वोल्टेज टेस्ट। देखिए लिखा भी है KPS breakdown voltage test kit. इसमें हम transformer oil को चेक करते हैं। चेक कैसे करते हैं, हम एक क्या करते हैं कि आप कंटेनर जो बना हुआ है, यानी कि इसके अंदर जो transformer oil भरा हुआ है, देखिए इस पे लिखा हुआ है transformer oil in the test boil में इसमें भरा हुआ हुआ है, और दोनों तरफ यानी कि हम इधर से वोल्टेज और इधर से वोल्टेज देते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, एक स्पार्किंग उत्पन्न होती है जहां पर transformer क्या हो जाता है, यानी कि oil क्या हो जाता है, ब्लास्ट हो जाता है। और उस ब्लास्ट यानी जो transformer oil जो आप इस समय डाले हैं, है ना, तो वो क्या हो जाता है बेटा, ब्लास्ट हो जाता है। और हम उसको क्या कर देते हैं, फिर उसको नोट करते हैं कि क्या ये transformer oil आगे कार्य कर सकता है या नहीं कार्य कर सकता है। तो जैसे कहने का मतलब हो गया बेटा कि ये देखो, ये आपका आ, ये आ, जो कंटेनर है जिसमें transformer का oil क्या हुआ हुआ भरा हुआ हुआ है, ये हम क्या कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं। तो देखो जब transformer oil जब सही स्थिति में होता है तो इसका रंग कैसे होता है, देखो ध्यान से। जब हमारा transformer oil जब सही स्थिति में रहता है तो इस कलर का रहता है, उससे खराब होता तो इधर, उससे खराब तो ऐसा, फिर उससे खराब तो इधर, फिर उससे खराब इधर, एकदम खराब हो जाने पे यानी इस रंग का हो जाता है। यानी कि जब कहा जाए तो सबसे बढ़िया transformer oil का तेल जब नया होता है तो इस कंडीशन में होता है, ठीक है। फिर उसके बाद बेटा आप अगर समझ सकते हो तो यहाँ पर समझ लो कि अगर आ, इस रंग का है, यानी पहले येलो का है तो गुड oil है, येलो पूरा हो गया तो प्रोपोजिशन oil है, ब्राइट येलो हो गया तो सर्विस एज्ड है, और ऐसे ही देखो ब्लैक है ना, जो मैं पीछे दिखाया आपको, देखो यहाँ पर, यानी ऐसे ही आप बढ़ते चले जाओगे तो transformer oil जो होता है खराब, यानी कि एकदम सर्व से खराब कंडीशन में होता है। इसके बाद बेटा हम बात करेंगे टाइप ऑफ transformer oil, यानी transformer oil का नाम क्या होता है। तो हालांकि सबको पता होता है कि transformer oil का जो नाम होता है बेटा, सबको पता है कि भाई प्राकृतिक oil होता है, मिनरल oil होता है, लेकिन इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है बेटा नेप्थेनिक आधारित transformer तेल होता है। दूसरा होता है पैराफिनिक आधारित transformer तेल होता है। दो ही तेल हम यूज करते हैं, कौन सा? इस दो तेल का नाम याद करिए, सिलिकॉन आधारित transformer तेल और जैव आधारित transformer तेल का यूज अब नहीं होता, अब नहीं होता है, ठीक है। तो आपको दो चीज याद करना बेटा, क्या क्या? नेप्थेनिक और पैराफिनिक आधारित transformer तेल को। तो आज की इस वीडियो में हमने क्या जानकारी लिया, हमने जानकारी लिया कि transformer oil का काम क्या करता है। तो यह जो कोर में हीटिंग, यानी जब transformer कार्य करता है तो उसमें हीटिंग होती है, तो उस हीटिंग को क्या करता है, कंट्रोल करता है और insulating प्रोवाइड करवाता है, इलेक्ट्रिकल insulating प्रोवाइड करवाता है, ताकि transformer अच्छे तरह से हमारा कार्य कर सके। फिर हमने कहा कि टेस्टिंग कैसे करते हैं, तो इसका टेस्टिंग एक मशीन होती है जिसको बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज टेस्ट। इस आ, किट, इसमें ही हम transformer तेल का oil डालते हैं और transformer oil का तेल डालते कहाँ, इस कंटेनर में डालते हैं और इधर से सप्लाई यानी वोल्टेज, इधर से वोल्टेज, यानी मान लीजिए कि आप तैंतीस तैंतीस वोल्टेज देते हैं तो इसके बीच में जब एक स्पार्किंग जहां उत्पन्न हो जाती है तो इसमें transformer का तेल क्या हो जाता है, ब्लास्ट हो जाता है। उस ब्लास्ट को हम नोट कर लेते हैं कि इस प्रोवाइड मतलब इस कंडीशन पे यह ब्लास्ट हुआ है और उसके बाद उसकी हम जांच करते हैं कि क्या ये transformer का तेल अब सही है या खराब है। तो जब देखो सही का मतलब हो गया बेटा, जब सही कंडीशन होगा तो इस तरह से दिखाई देगा, उससे थोड़ा खराब होगा तो इस तरह से, उससे खराब होगा तो इस तरह से, उससे खराब होगा तो इस तरह से, एकदम खराब हो जाएगा तो इस तरह से दिखाई देता है। यानी कि मैंने यहाँ पर चार्ट बना दिया है कि किस किस रंग का कलर दिखाई देगा, तो गुड oil है कि आपका बैड कंडीशन है, यानी कि सर्विस कंडीशन, यानी कि रिक्लेशन oil हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद बेटा हमने कहा कि जो transformer oil का जो नाम है, यानी कि आपको याद क्या करना है, नेफ्थनिक आधारित तेल और पैराफिनिक आधारित transformer तेल, तो दो तेल ये आपके मुख्य हैं, यानी आप इसको नाम याद रख लीजिए। तो बस आज की वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं, फिर ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।